नमस्कार, मैं हूं AAKARSHAN UPPAL और इस समय आप ये सीधी तस्वीरें देख रहे हैं IBN24 पर। कहते हैं कि इतिहास कई बार लिखा जाता है, कई बार दोहराया जाता है और कई बार इतिहास रचा जाता है। आज पंजाब के अंदर एक इतनी बड़ी कार्रवाई हुई है जिसने पूरे देश को एक बड़ा और सख्त मैसेज देने का काम किया है। पंजाब से एक बड़ी खबर आ रही है कि पंजाब सरकार, जो कि सिर्फ दो महीने पहले बनी थी, आम आदमी पार्टी की पंजाब सरकार जिसने बानवे सीटें लेकर पंजाब में इतिहास रचा, उसी इतिहास में एक नया मामला सामने आया है कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने अपने ही स्वास्थ्य मंत्री विजय सिंगला, जो कि मूल रूप से पंजाब की मानसा सीट से चुनाव जीते थे, उन्हें स्वास्थ्य मंत्री बनाया। स्वास्थ्य मंत्री बने हुए डॉक्टर विजय सिंगला को हुए थे सिर्फ दो महीने। एक परसेंट कमीशन के लालच के चक्कर में उन्होंने अपनी ना केवल कुर्सी गंवा दी, बल्कि खबर आ रही है कि एंटी करप्शन डिपार्टमेंट ने पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान की हरी झंडी मिलते ही उनकी गिरफ्तारी भी कर ली है। ये अपने आप में जितनी बड़ी खबर है, उससे बड़ा सवाल ये है कि आज से पहले जो मंत्री थे, मुख्यमंत्री थे, वो अपने विभाग के क्लर्क तक को बचाते थे, कहते थे कि शिकायत दे दीजिए, जांच करवाएंगे, यहां पर जांच बाद में होगी, पहले मामला दर्ज हुआ और गिरफ्तारी हो गई डॉक्टर विजय सिंगला की। डॉक्टर विजय सिंगला खुद एक डेंटल सर्जन है, लगभग छह करोड़ रुपए की संपत्ति के मालिक हैं और उससे भी बड़ी बात यह है कि उन्हें स्वास्थ्य मंत्री इसलिए बनाया गया था कि वो डॉक्टर थे। एक डॉक्टर होकर टेंडर देने के लिए, खरीद फरोख्त करने के लिए, दवाइयां खरीदने के लिए डॉक्टर विजय सिंगला ने मांग ली एक परसेंट कमीशन। मामला पहुंच गया सीएम भगवंत मान के पास और सीएम भगवंत मान ने उन्हें कर दिया बर्खास्त। बर्खास्त करने के बाद एफआईआर दर्ज करवाई गई। एफआईआर दर्ज करने के बाद उनकी गिरफ्तारी के लिए टीमें भी निकल गई। आप समझिए कि इससे पहले देश के अंदर क्या होता था। देश के अंदर होता था कि अगर कोई विधायक या मंत्री या सांसद पैसे मांगता था, रिश्वत मांगता था, वीडियो जारी हो जाती थी तो उसे सिर्फ और सिर्फ यानी कि इस्तीफा ले लिया जाता था कि भैया तुम इस्तीफा दे दो, पहले जांच करवाएंगे, जनता को बेवकूफ बनाएंगे, मीडिया के कैमरे पर बताएंगे कि अभी तो आरोप लगे हैं, आरोप जब तक साबित नहीं होते तब तक गिरफ्तारी नहीं होती। लेकिन यहां पर भगवंत मान ने एक बड़ा फैसला लिया। इससे आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी की जो पंजाब में छवि बनी हुई थी, जो पंजाब सरकार आम आदमी पार्टी ने बनाई, आम लोगों का जो विश्वास था, उस विश्वास को कायम रखने के लिए इतनी बड़ी कार्रवाई की गई है। जब से मैं पत्रकारिता के क्षेत्र में हूं, मैंने देखा है कि मंत्रियों के ऊपर, मुख्यमंत्रियों के ऊपर तीस-तीस साल पहले मामले दर्ज हुए थे, बीस-बीस साल पहले मामले दर्ज हुए थे, किसी की गिरफ्तारी नहीं हुई, कोई कोर्ट केस जीत जाता है और बच जाता है। लेकिन जिन मामलों में चाहे लालू प्रसाद यादव की बात कर ली जाए, चाहे मधु कोड़ा की बात कर ली जाए, चाहे हम बात कर लें ओम प्रकाश चौटाला की, चाहे हम बात कर ले भूपेंद्र सिंह हुड्डा की, इन तमाम लोगों के ऊपर एफआईआर दर्ज हुई, सालों साल मुकदमे चले। भूपेंद्र सिंह हुड्डा को छोड़कर सभी की गिरफ्तारी भी हुई, जेल में सजा भी भुगती और बाहर भी आ गए, लेकिन सालों मुकदमे चले, कई साल तक मुकदमे चले। यहाँ पर सिर्फ जानकारी मिलती है मुख्यमंत्री को, सबूत दिए जाते हैं और बताया यह भी जाता है कि जो भगवंत मान है उन्होंने अपने मंत्री से बात भी की, बात की मंत्री से, मंत्री ने इस बात को मान लिया कि हाँ मैंने पैसे मांगे थे, मैंने कमीशन मांगी थी और कमीशन के बदले मैं टेंडर देने वाला था। और ये वो विजय सिंगला हैं जिनको बर्खास्त कर दिया है आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री, पंजाब के मुख्यमंत्री विजय सिंगला ने। यहाँ पर बड़ा सवाल और सबसे गंभीर सवाल कि आखिर विजय सिंगला जो खुद एक डॉक्टर हैं, राजनीति बदलने के लिए आए थे आम आदमी पार्टी में, राजनीति तो क्या बदलनी थी, उनका मन बदल गया मंत्री बनते ही, और मंत्री बनते ही मांग ली कमीशन और एक परसेंट कमीशन, यानी कि अगर एक करोड़ रुपए का टेंडर है तो सिर्फ एक लाख रुपए, दस करोड़ रुपए का टेंडर है तो सिर्फ दस लाख रुपए, सिर्फ इतने से पैसे में अपना ईमान बेचने वाले मंत्री को पहले अपनी मंत्री पद गंवाना पड़ा, अब गिरफ्तारी हुई है। अब सवाल उठ रहे हैं कि क्या आम आदमी पार्टी उनसे एमएलए शिप से भी इस्तीफा लेगी? ये भी सवाल है कि क्या उनसे इस्तीफा लिया जाएगा, आम आदमी पार्टी से बाहर किया जाएगा। इस बात में कोई दो राय नहीं है, क्योंकि आम आदमी पार्टी ने जब उन्हें मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया, जब उन्हें गिरफ्तार करवा दिया, तो जाहिर तौर पर पार्टी से भी बाहर करेंगे। लेकिन सवाल ये कि क्या विधायकी से इस्तीफा ले लेगी आम आदमी पार्टी, क्योंकि ये डॉक्टर विजय सिंगला के ऊपर डिपेंड करता है कि वो इस्तीफा देंगे या नहीं देंगे। चाहे आम आदमी पार्टी उन्हें पार्टी से बर्खास्त कर दे, लेकिन एमएलए पद से वो अपनी मर्जी से ही इस्तीफा दे सकते हैं। मेरी आप सभी से अपील, कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए, इस वीडियो को शेयर कीजिए और बताइए कि आखिर क्या इस तरह के मामलों के ऊपर बाकी सरकारों ने कभी काम किया है। हमारे हरियाणा में ईमानदार ईमानदार और ईमानदार बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन उस ईमानदारी का फ़ायदा या तो अफसर उठा रहे हैं या नेता उठा रहे हैं या मंत्री उठा रहे हैं। कार्रवाई के नाम पर किसी के ऊपर कितनी कार्रवाई हो रही है ये आप से ज़्यादा बेहतर कोई नहीं जानता। मेरी आप सभी से अपील, जो भी लोग इस वीडियो को देख रहे हैं इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। एक बड़ा मैसेज, एक बड़ा बड़ा मैसेज देने की कोशिश की गई है कि पंजाब में रिश्वतखोरी, लूट और भ्रष्टाचार अब नहीं चलेगा। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।